नमस्कार। फिजिकल एंड एनर्जेटिक यूनियन आपका अपने डिवाइन मस्कुलिन के साथ किस तरह से होगा? देखिए, आपने कभी ना कभी ट्विन फ्लेम जर्नी में अपसर्जिंग या पजलिंग सही होगी। पजल एक या चेस्ट एक मतलब हार्ट एक वाला प्रॉब्लम और इस तरह का प्रॉब्लम जिसमें कि मेडिकल इशू वाली बात कोई नहीं है। मेडिकल इशू वाली बात नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं पेन है। और बॉडी का जो ये ऐसा होता ना कि दिल में खंजर घुपा दिया हो किसी ने, बस इस तरह का पेन, कुछ सर्चिंग वाली एनर्जी कि मुझे ट्विन फ्लेम को सर्च करना है। तो ट्विन फ्लेम सर्चिंग अगर आपके अंदर चल रहा है कि कोई तो है मेरे लिए, तो ट्विन फ्लेम जर्नी में अब भी हो सकता है कि आप नए नए हो, और ये भी हो सकता है कि ट्विन फ्लेम से एक बार फिर से मिलना भी हो रहा हो। फिजिकल रियलिटी यही है इस जर्नी की कि आप प्यार के पथ पर हैं, पैथ ऑफ लव बेसिकली। तो क्या है वो लव? लव है सेल्फ लव सबसे पहले, और उसके बाद unconditional love to everyone. Everyone में प्रकृति भी आ जाती है, मूक प्राणी भी आ जाते हैं। मूक प्राणी आपका <laughs> DM भी तो होता है, बिल्कुल ही मूक रहता है, चुप रहता है, कुछ बोलता ही नहीं, साइलेंट हो जाता है। लेकिन अगर आपका डिवाइन मस्कुलाइन यानी कि ट्विन फ्लेम अभी फिर भी बात कर रहे हैं और बहुत सारी बातें हैं और आप समझ रहे हैं कि एनर्जेटिक हार्मनी में हम अपने साथ तो आ चुके हैं, तो ट्विन फ्लेम का उधर क्या हाल चाल है, क्योंकि बातचीत तो बंद है, तो ये कैसे पता करेंगे? ये वैसे ही पता करेंगे जैसे आपको अपने अंदर इंट्यूशन हुआ है, या एक, अम, एक में एक में आ गए हैं, या फिर एक वननेस में आ गए हैं, या फिर आपको एक बहुत ही ब्लिसफुल एनर्जी फील हुई है, तब आप ये समझ सकते हैं कि यस, आपका अपने आप से एनर्जेटिक यूनियन हो चुका है। फिजिकल अलाइनमेंट की बात है ट्विन फ्लेम के साथ, अब चाहे आप मैरिड हैं अनमैरिड हैं, ये ट्विन फ्लेम जर्नी में जायज़ रहता है, लेकिन कोई समझे तो बहुत अच्छी बात, ना समझे तो फिर क्या कर सकते हैं। देखिए, फिजिकल यूनियन तो है, जो सच्चाई है सो है, तो इसमें आप अपने आप को ऑनर देंगे, अपने इस रिलेशनशिप को ऑनर देंगे, और जो डिवाइन लव है उसको ज़रूर से ज़रूर आप एक संभाल के रखना चाहेंगे। बेसिकली आप ये नहीं सोचेंगे कि ये प्यार बना रहेगा कि नहीं, एक डर वाली बात कि क्या एक बार फिजिकल यूनियन हो गया तो कुछ डर वाली बात तो नहीं है, दोबारा तो नहीं फिर कुछ ऐसा हो जाएगा, दोबारा तो नहीं सेपरेशन हो जाएगा। आप एक एनर्जेटिक बॉडी हैं, ये एक्टिवेट रहती है अलाइनमेंट के लिए। तो अलाइनमेंट कहाँ, किससे, कैसे पता चलेगा? वो यही पता चलेगा जब आप देखिए, जब भी कोई भी चीज़ का साइन आपने देखना है ना, आप अपने अंदर कंपैशनेट फील करते हैं, आप अपने अंदर काइंडनेस फील करते हैं, आप अपने अंदर फुलफिलमेंट फील करते हैं, आपको लगता है मुझे मेरा सोल पर्पस ही मिल गया, एक अजीब सी स्पार्क आपके अंदर आई और आपने कहा यस यही तो करना था। तो ये एनर्जेटिक यूनियन आपका अपने साथ हो गया। एनर्जेटिक यूनियन मीन्स वो हारमोनी जिस हारमोनी के साथ आप जुड़े हुए थे, लेकिन जन्म लेते समय जुड़े थे, लेकिन फिर भूल गए थे। दूसरा अलाइनमेंट वो है जब आपके अपने ट्विन फ्लेम के साथ हारमोनी होती है। वो हारमोनी क्या है कि जितने भी आपके नेगेटिव वाइब्रेशंस हैं, नेगेटिव इमोशंस हैं, डिसहारमोनी में जितना भी था, आप दोनों के बीच में जो भी डिसहारमोनी थी, या कम्युनिकेशन अच्छा नहीं था, या कन्फ्लिक्ट्स थे, या आप नहीं मान रहे थे या वो नहीं मान रहे थे, तो वो सारी बातें जब ख़त्म होती हैं तब आपका ये यूनियन थ्री डी लेवल पर भी होता है। जी हाँ, यदि आपको भी लगता है कि हाँ REUNION करीब है, लेकिन जब भी हम REUNION का सोचते हैं या हमें साइंस एंड सिंक्रोनिसिटीज मिलती है, फिर REUNION भाग कहाँ जाता है, कहाँ ट्विन फ्लेम चला जाता है, क्या हो जाता है, सब गड़बड़ क्यों हो जाता है, बहुत सारा कन्फ्यूजन है और प्रॉपर गाइडेंस चाहिए तो स्क्रीन पे दिखाए नंबर पर मैसेज करें, गाइडेंस बुक कराएँ। Thank you. ये नेगेटिव एनर्जीज क्या होती हैं ट्विन फ्लेम के बीच में? देखिए, एक तो वही Karmic थॉट पैटर्न, दूसरा Karmic लोग, Karmic लोग भी तो होते हैं। Karmic लोग और Karmic थॉट पैटर्न में क्या है, फियर आ जाता है, आपके ट्रॉमाज आ जाते हैं, लैक ऑफ सेल्फ लव आ जाता है। सेल्फ लव कहाँ करते हैं आप? आप कहते हैं हम तो उसको प्यार करते हैं, खुद को छोड़ देते हैं, तो खुद को छोड़ना ही तो गलत है। और किसी तरह का कोई रिसेंटमेंट होता है, कोई बदले लेने की भावना होती है, कोई थोड़ी बहुत जेलेसी होती है, किसी और से होती है या ट्विन फ्लेम से होती है, ट्विन फ्लेम के किसी Karmic पार्टनर से होती है, है ना। गुस्सा बरकरार रहता है कि ट्विन को तो हमने माफ़ कर दिया मैम, हम हमने उसके Karmic को माफ़ नहीं किया, उसने मुझे ऐसा कहा था वैसा कहा था, है ना। माफ़ करना पहले खुद को, अगर आपका अपने साथ हो गया है तो फिर आप सबको कर देंगे, यानी कि आप हाई वाइब्रेशनल इमोशंस में बह रहे होंगे। आपका इमोशन किसी से अटैचमेंट के साथ नहीं होगा, आप किसी से अटैच नहीं होंगे। ये मेरा है, पॉजिटिवनेस क्या है, ये मेरा है, ये बच्चा मेरा है, ये किताब मेरी है, ये कैमरा, ये माइक मेरा है, मेरा है, कोई छीन के मत ले जाना, ले सकते हैं आप <laughs> ठीक है। लेकिन डिवाइन मस्कुलाइन, ये तो मेरा पार्टनर है, ये तो मेरा डिवाइन पार्टनर है, इसे कोई और कैसे, कोई और कैसे? अगर डिवाइन मस्कुलाइन का Karmic के साथ कोई बंधन है तो वो तो जुड़ा ही रहेगा ना, उसका उस टाइम पीरियड में आपके रहते हुए भी Karmic का आना हो जाएगा। यानी कि जब आप कहते हैं ना कि थर्ड पार्टी आ गई, ऐसा क्यों हो गया, REUNION होना था, ये था वो था, हम हमारा इतना अच्छा रिलेशनशिप था, मुझे सडन क्यों कट किया, फिर किसी और के साथ क्यों गया। आप अगर टू मच गिविंग वाली एनर्जी में रहेंगे ना, तो चाहे आप Soulmate जर्नी में हो, चाहे वैसे ही नॉर्मल रिलेशनशिप हो, वो छोड़ के ही भागेगा, क्योंकि टू मच गिविंग, ईश्वर कहता है सबको सब कुछ देते मत रहो, अपने आप को खाली करके सब अपना पात्र खाली कर दिया, ठीक है, मेरे पास ये है, लो जी लो, सब ले लो, अब खाली हो गया, कौन आएगा हमारे पास, है कि नहीं? तो ये बात है, प्रेम का प्याला अपना भरा रहना चाहिए अपने दिल में। पहले हम खुद से करें, अपना माइंड, बॉडी, सोल, इमोशंस कहाँ गए ये चार चीजें जो कि हम सब दूसरे को ही समर्पित करते रहते हैं, वही तो दिक्कत आती है। सेल्फ लव यहीं से शुरू होता है, धीरे धीरे one by one, step by step आप करते चले जाएंगे आपको सब समझ आता चला जाएगा। तो आपका अपना ट्विन फ्लेम के साथ REUNION से पहले आपका अपना इनर यूनियन, अपना एनर्जेटिक यूनियन आपका होगा, सोल मर्जिंग होगी फाइव डी में डिवाइन मस्कुलाइन के साथ। उसके बाद लास्ट में होता है फिजिकल REUNION, और ये होता ज़रूर है और आपका भी जल्दी होने वाला है। क्यों होने वाला है कि नहीं, फीलिंग्स आ रही है कि नहीं, बताइएगा ज़रूर। तो ध्यान रखिए अपना, अपने इमोशंस का सबसे ज़्यादा, क्योंकि reunion just about to come. Thank you.